नमस्कार, आप देख रहे हैं Vindhya Times और मैं हूं आपके साथ अभिलाष। Madhya Pradesh में सरकार की शुरू की गई योजना डायल हंड्रेड फिर से एक बार विवादों में आ गई है। दरअसल 632 करोड़ रुपए के टेंडर को लेकर एक बार फिर से विवाद की स्थिति ने जन्म लिया है। विधानसभा में प्रस्तुत सीएजी की रिपोर्ट चौंकाने वाले हैं। सीएजी ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि घरेलू हिंसा जैसी घटनाओं में first response vehicle dial hundred team 12 घंटे की देरी से मौके पर पहुंची। बता दें कि Madhya Pradesh में त्वरित सर्विस और पुलिस सहायता उपलब्ध कराने के लिए 2015 में सेवा को शुरू किया गया था। वहीं विधानसभा में रिपोर्ट प्रस्तुत करते हुए सीएजी ने कहा कि चार साल में ढाई लाख मामलों में डायल हंड्रेड मौके पर बेहद देरी से पहुंची है। इसके अलावा विधानसभा में प्रस्तुत भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक के प्रतिवेदन में कहा गया कि 2015 में आमंत्रित टेंडर में मैसेज पीडब्ल्यूडी प्राइवेट लिमिटेड का चयन किया गया था। तकनीकी मूल्यांकन के आधार पर इसे चयन से बाहर किया गया था। वहीं योजना की निगरानी पुलिस महानिदेशक स्तर पर गड़बड़ी की बात सामने आई थी। इसके बाद से एक बार फिर से टेंडर का मामला वापस आया है। सीएजी की रिपोर्ट में साफ किया गया है कि टेंडर में बदलाव कर दूसरे पार्टी को अनुचित लाभ पहुंचाया गया है। वहीं डायल हंड्रेड परियोजना के 632 करोड़ के टेंडर की प्रक्रिया हमेशा विवादों में रही। राज्य शासन ने तर्क दिया था कि तत्कालीन पुलिस महानिदेशक ने अपनी सूझबूझ से इस मामले में एक करोड़ उन्नीस लाख रुपए की बचत की थी, जिसे सीएजी द्वारा नकार दिया गया है। वहीं डायल हंड्रेड को लेकर रिपोर्ट में हुए खुलासे में बताया गया है कि 2016 से 19 तक के प्राप्त हुए आंकड़ों के मुताबिक तीन मिनट के भीतर सहायता प्रदान करने के मामले महज 22 प्रतिशत रहे हैं। वहीं डायल हंड्रेड पचहत्तर प्रतिशत मामलों में 60 मिनट का समय लेकर घटनास्थल पर पहुंची है। इसकी रफ्तार 12 घंटे से अधिक रही है। इतना ही नहीं, रिपोर्ट में खुलासा किया गया है कि डायल हंड्रेड में कई करोड़, एक करीबन एक करोड़ कॉल आए हैं, जिनमें से सिर्फ 20 लाख पर ही कार्रवाई हुई है। इसका स्पष्ट अर्थ यह है कि 80 लाख कॉल अनुपयोगी थे। सीएजी ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि 2016 से 19 के बीच आपातकालीन काल पर प्रतिक्रिया समय में कोई सुधार नहीं हुआ है। वहीं इस सेवा का आ, कोई विशेष लाभ जो कि नजर आना चाहिए नजर नहीं आता है। इस व्यवस्था को सुधारने की आवश्यकता है। साथ ही सीएजी ने यह भी कहा कि इस व्यवस्था को सुधारने के लिए सरकार द्वारा सालाना 104 करोड़ रुपए खर्च किए जाते हैं, बावजूद इसके अभी तक इसकी निगरानी ठीक नहीं हुई है। डायल हंड्रेड की खामियों को तत्काल ठीक करना चाहिए और इस पर सरकार को सख्ती से विचार भी करना चाहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।